Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में Manoj dey के बारे में मैं ऐसी कुछ बातें मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूं जो भाई कितना सही है और कितना गलत है वो आप लोग ही दोस्तों डिसाइड करोगे। क्योंकि दोस्तों मैं बहुत स्मॉल क्रिएटर हूं, शायद मुझे ऐसा वीडियो बनाना नहीं चाहिए, लेकिन भाई मुझे जो सही चीज़ लगता है मैं वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों अगर आज मैं किसी भी मुश्किल में पड़ता हूं या फिर मेरे चैनल ग्रो नहीं हो रहा है, अगर आप लोग किसी भी बड़े क्रिएटर मुझे अगर Help करते हो और आगे जाके भाई आपके साथ कोई भी दिक्कत आता है, कोई भी प्रॉब्लम आता है, आप कोई भी क्यों ना हो, छोटा बड़ा क्रिएटर या फिर कोई भी मेरे दोस्त ही क्यों ना हो, तो आपका मदद करना मेरा दायित्व बनता है, मेरा कर्तव्य बनता है। अगर आप मेरे मुश्किल पे मेरा साथ रहते हो, मेरा साथ देते हो, तो आप कभी भी मुश्किल में हो और मुझे पता चले तो जितना मुझसे हो सके भाई करना मेरे दायित्व है और मुझे ये ज़रूरी भी है। दोस्तों मैं बहुत स्मॉल क्रिएटर हूँ। इस वीडियो में मनोज भाई के बारे में जो भी बातें मैं बताऊंगा, जो शायद Manoj dey को करना चाहिए फिर नहीं करना चाहिए, भाई वो तो आप बता सकते हो या फिर वो ही बता सकते हैं। तो मैं इस वीडियो को मैं मेंशन भी करूंगा, मनोज भाई को भी मेंशन करूंगा और जिनके बारे में बात कर रहा हूं उनको भी मैं यहाँ पे इस वीडियो को मेंशन में ज़रूर करूंगा। वो देखेंगे कि नहीं देखेंगे शायद पता नहीं। और आपको अगर ये वीडियो अगर आप देख रहे हैं ना, तो आपको क्या लगता है कि मेरी बातें सही है कि नहीं, आप मैंने कमेंट में जाके ज़रूर बताइएगा। और अगर भाई कुछ गलत मैंने बता दिया तो भाई मैं माफ़ी चाहता हूँ। दोस्तों मैं बहुत पहले से मैं मनोज भाई को यानी Manoj dey को मैं फॉलो कर रहा हूँ और आप लोग भी बहुत ज़्यादा लोग भाई को फॉलो करते हैं, शायद तीन मिलियन के आसपास ऊपर ही उनकी सब्सक्राइबर है, बहुत ज़्यादा लोग उनके साथ जुड़े हैं। आपको शायद याद होगा, अगर आप बहुत पहले से आप इनके साथ अगर हैं, लगभग डेढ़ या दो साल आसपास होगा, मुझे ठीक तरीके से याद नहीं। दोस्तों जो my smart support जो धर्मेंद्र सर है, तब दोस्तों उनकी वीडियो में बहुत अच्छा व्यूज़ आता था और बहुत ज़्यादा उनकी वीडियो भी चलता था, कुछ व्यूज़ अच्छा आता था। लेकिन आज अगर आप उनकी चैनल पे जाके अगर आप देखोगे दोस्तों तो बहुत कम व्यूज़ आता है। यहाँ पे थर्टी लाख के ऊपर शायद उनका सब्सक्राइबर है और उनकी वीडियो में अगर व्यूज़ जाके देखोगे तो दस हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार ऐसा व्यूज़ आता है। दोस्तों उस टाइम में मनोज भाई के चैनल पे उतना ज़्यादा व्यूज़ नहीं आता था, उतना ज़्यादा कुछ लाख सब्सक्राइबर थे। तो मनोज भाई जब धर्मेंद्र सर के पास गए तो धर्मेंद्र सर ने बहुत ज़्यादा Help किया उनकी ऑडियंस से। उन्हें कहा कि आप मनोज भाई को सपोर्ट करो, Manoj dey को आप सपोर्ट करो, और कहीं ना कहीं दोस्तों वहां से बहुत ज़्यादा बूस्ट मिला है Manoj dey की चैनल को और आज वो धर्मेंद्र सर के बहुत ऊपर जा चुके हैं। उनकी चैनल पे बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर है, कहाँ यहाँ पे वन मिलियन और कहाँ यहाँ पे तीन मिलियन, बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस हो चुका है। आज दोस्तों अगर धर्मेंद्र सर के बारे में बात करें, बहुत लोग कुछ दिन पहले ऐसे ही वीडियो बना रहे थे कि धर्मेंद्र सर की जो वीडियो है वो व्यूज़ नहीं आएगा, उनका चैनल ख़त्म हो गया, बहुत लोगों ने ऐसा वीडियो बनाया। लेकिन भाई आपको नहीं पता, शायद जो भी इतना बड़ा क्रिएटर है तो उनकी दिमाग में भी कुछ बहुत अच्छा चीज़ें चलता होगा, उनको पता है कि किस तरीके से उनको इस कंपटीशन में यहाँ पे बने रहना है। लेकिन दोस्तों मैं इस वीडियो में इसलिए बना रहा हूँ कि मुझे लगता है दोस्तों अब जो मनोज भाई है उनको धर्मेंद्र सर को Help करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर मनोज भाई अगर एक या दो वीडियो अगर धर्मेंद्र सर को अपने स्टूडियो में बिठा के अगर बताए और अपनी जो ऑडियंस है उन्हें अगर कहे कि आप इनको थोड़ा मदद कर दीजिए, इनकी जो वीडियो है उन पर व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, आप जाके उनको भी सपोर्ट करें, क्योंकि वो बहुत अच्छा क्रिएटर है, बहुत कुछ जानते हैं वो यूट्यूब के बारे में, बहुत कुछ। मैं तो बहुत ज़्यादा सीखता हूँ मैं उनसे और उनकी वीडियो में हमेशा देखता हूँ। तो दोस्तों ये जो मदद है ना, कोई भी अगर आपको एक बार करता है ना तो आपको दोबारा उनके लिए खड़ी होनी चाहिए जब वो मुश्किल में है। और मुझे लगता है भाई मनोज भाई को ये चीज़ करना चाहिए। आप मनोज भाई अगर कभी भी मेरे इस वीडियो को देखते हैं तो भाई उनको करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए, भाई ये उनको ही मालूम होगा। अगर चाहिए तो मुझे लगा कि ये बात सही है, क्योंकि अगर मेरे साथ ऐसा कभी भी होता है कि मुझे कोई Help करता है और आगे जाके मेरा चैनल बहुत ऊपर जाता है, फिर किसी भी काम पे अगर मुझे कोई Help करता है तो मैं जितना हो सकता है जब उनकी टाइम बुरा चल रहा है मैं उनकी मदद करने की भाई कोशिश ज़रूर मैं करता हूँ। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा और आपका राय क्या है मुझे कमेंट में भाई ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। हमारे चैनल में अगर आप नए हैं और जुड़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। मिलता हूँ किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए भाई को दीजिएगा इजाज़त। जय हिंद।